तो अपने 25 पिस्ता और 25 बदाम लिया है इन दोनों को हम ओवरनाइट के लिए शोक के लिए रख देंगे तो एक कटोरी में इनको डाल देंगे दोनों को एक साथ और पानी डाल के छोड़ देंगे इसको हमने टकल लगा दिया और रख दिया है और देखिए अब इसके हम छिलका निकाल देंगे इसी तरह हम सारे बदाम के छिलके निकाल देंगे और पिस्ता के छिलके भी निकालना है इनको भी इस तरह निकाल लेंगे तो यह लिज़े हमने निकाल लिया है दोनों के सिलके ग्राइंडर जार लेंगे और उसी में हम डाल देंगे इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और एक लिटर दूद लिया है गरम होने के लिए रख दिया फिर हमने यह इलाइसी लिया है इलाइची के दाने निकाल लेंगे सिलके हटाएंगे इसको हम ग्राइंड कर लेंगे बिल्कुल इसमूथ हमें ग्राइंड करना है तूड़े ना रहें दूद हमारा गरम हो गया देखोई उबालाने लगी है तो इसे अच्छे से मिलाएंगे और यह कश्टर्ट पाउडर लिया है थोड़ा से दूद बचा लिया था इसमें हम दो चमज जिसमें हम दो चमज कश्टर्ट पाउडर डालके अच्छे से घुल लेंगे इसमें लंस बिल्कुल ना रहें यह लिए ज़ी घुल गया है और इसको थोड़ा थोड़ा करके हम डालेंगे इसको लगतार हम चलाते रहेंगे इस पांच चमज से हम पांच चमज चीनी लेंगे आप मिश्री भी ले सकते इसकी जगाब तो डाल देंगे इसको भी अच्छी से घुल लेंगे प्लेम हमें इस समय हाई रखना है और किनारे किनारे के लगा छुड़ा लेंगे इसको भी डाल देंगे कम से कम 10-15 मिटी सो पकाएंगे और यह दूध हमारा पक गया है तो यह हमने जो पीस के रखा था बदाम विस्ता इसको भी इसी समय डालेंगे इसको डाल देंगे और अच्छी सा 2 मिनिटी पकाएंगे अब ज़्याद़ नहीं हमें पकाना वस्यत थयार हो गया है ओधually आप कर दिए हमने अब इसको ठंड़ा करेंगे तो देखी यह भिलकोल ठंड़ा हो गया है इसको आप चलिए हम सुर्व कर लेंगे कि मैंने कांच के गिलास लिया है इसमें भरेंगे तो अगर बच्चों के एक्जाम चल रहा है तो प्लीज अपने बच्चों को यह हल्दे दूद जरूर देजिए इसे बच्चों के दिमाग बहुत तेज रहेगा इम्यूनिटी बढ़ेगी तो इसे सर्फ कर लिए हमने काजू पिस्ता बदाम से तो आप अपने बच्चों को जरूर पिलाएए कि बदाम पिस्ता मिल्क से तो यह लिजी हमारा बनके तयार है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें शेयर करें करें शेयर करें